दोस्तों, यमुना में चाहे जितनी भी बाढ़ आ जाए, ये बाढ़ ताजमहल का कुछ नहीं बिगाड़ सकती है। ऐसा कई बार हुआ है जब यमुना नदी में उफान आया और नदी का पानी ताज की दीवार से टकराया, मगर ताज का एक जर्रा भी प्रभावित न हुआ। इसका कारण उस इंजीनियरिंग को माना जाता है जो शाहजहां के समय अपनाई गई थी। शाहजहां के दरबारी इतिहासकार ने विस्तार से इसका जिक्र किया है। बाद में आईआईटी रुड़की के वैज्ञानिकों ने भी इसकी पुष्टि की है। आगरा में यमुना एक बार फिर से उफान पर आई थी। नदी का पानी खतरे के निशान को पार करते हुए दीवारों से टकराया था, लेकिन ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी कि एएसआई के अधिकारियों के मुताबिक 1978 और 2010 में भी इस तरह की बाढ़ आ चुकी है, लेकिन ताज को कभी भी कोई खतरा नहीं रहा है। तो ऐसा क्यों होता है, चलिए इसको समझते हैं। सबसे पहले इंजीनियरिंग देखते हैं। शाहजहां ने जब ताजमहल के लिए इस स्थान को चुना था, तब यहाँ यमुना का वेग बहुत ज्यादा तेज था। ऐसा कहा जाता है कि उस समय यमुना नदी बिल्कुल ताज के पास से बहती थी, इसलिए ताजमहल की नींव को इस तरह से डिजाइन किया गया था जिसे पानी नुकसान न पहुंचा सके। शाहजहां के दरबारी इतिहासकार अब्दुल हामिद लाहौरी ने पादशाहनामा में इसका वर्णन किया है। लाहौरी ने लिखा है कि ताजमहल नदी के तीव्र घुमाव के किनारे बना है। शाहजहां ने ताज के लिए जानबूझकर इस स्थान को चुना ताकि बाढ़, तूफान और कटाव इससे नुकसान ताज को ना पहुंचे। हालांकि बनने के बाद तुरंत इसमें दरारें आई और औरंगजेब ने इसकी नींव का काम दोबारा करवाया। इसमें लकड़ी की नींव भी बनाई गई और बाद में चिनाई भी करवाई गई। वैज्ञानिक आधार देखें तो ताजमहल की नींव की संवेदनशीलता वैज्ञानिक आधार पर भी पुष्ट हुई है। 1990 के दशक में ताज के सर्वेक्षण करने वाले आईआईटी रुड़की के पूर्व निदेशक एस सी हांडा ने पुष्टि की थी कि ताज की नींव में महोगनी और आबनूस लकड़ी का इस्तेमाल किया गया है। यह भीगने पर न तो सड़ती है और न ही खराब होती है। ताज की नींव की बाहरी दीवार भी लकड़ी की है जो इसे मजबूत बनाती है। इसके अलावा ताज के पास जो यमुना का मोड़ है वह भी इसे बचाता है। दरअसल ये माना जाता है कि नदी का जहां मोड़ आता है वहां उसका वेग धीमा पड़ जाता है। नदी के पानी से ताज को बचाने के लिए नदी के आसपास बयालीस कुएं भी बनवाए गए थे। ताजमहल के संरक्षक सहायक प्रिंस वाजपेयी कहते हैं कि ताज का मुख्य मकबरा ऊंचे चबूतरे पर बना है। इसकी नींव की संरचना इस प्रकार की गई है कि बाढ़ का पानी से कोई नुकसान न हो पहुंचा सके। वह कहते हैं कि 1978 और 2010 में ताजमहल इससे ज्यादा बाढ़ का सामना कर चुका है। तो आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आती है तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।